हेलो दोस्तों, तो जैसे कि कल EK2 ने एक सरकुलर पर एक नोटिस जारी किया था जिसमें था कि अगर आपका फोटो सही से अप्लोड नहीं है, या फिर साइन अप्लोड नहीं है, या फिर आपका मॉडाइल नंबर या फिर इमेल अड गलत है, तो आप उसको कैसे इडिट कर सक तो profile जैसे आप open करेंगे इसमें आपको सारे details fill मिलेंगे यहां पर अगर आपके profile pick और signature wrong बता रहा है तो यहां पर आपको upload करने का option मिलेगा और अगर जो सही है तो upload करने का option नहीं मिलेगा फिर इसी में सबसे नीचे आप जाएंगे तो यहां पर पहला option जो लिखा है my information for editing तो इसमें आपको basic details में आपको blood groups अगर जो आपको गलत है तो आप चेंज करके save पर click कर देंगे फिर अगला है address अगर जो आपका address भी गलत है तो यहां पर आप अपना address चेंज करके save कर देंगे फिर थर्ड option में आपके contact है तो contact में अगर आपका यहां पर mobile number और email ID गलत है तो पहले option में आप अपना सही mobile number डालेंगे और second option में आप अपना email ID डालेंगे तो जैसे आप go to next बिटन पर click करेंगे आपके email और आपके mobile number पर OTP आएगी तो यहां पर आप देख पार हैं दो आ OTP फिल करने के बाद आपको जो लिखा है बालेट mobile number email ID इस पर आपको click कर देना है और कुछ दिर बेड करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो mobile number है और email ID है अपडेट किया था वह successfully हो चुका है तो इसी mobile number और email ID पर मेरे जो 12 तारीक को है user ID password online exam का आएगा फिर भी और जो नहीं आ रहा है आपके mobile number और email ID पर तो आप अपने ERP login करके भी वहां से अपना user ID password ले सकते हैं मैंने वीडियो अभी तक इसलहीं नहीं लोड किया था क्योंकि एक ट्यूने तो कहा था कि 911 तक अपडेट कर सकते हैं लेकिन यह अभी अभी open हुआ है इससे पहले यह open option नहीं हुआ था तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को आल पर क्लिक करें ताकि नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलें थांक्स फर वाजिंग इस वीडियो